नमस्कार दोस्तों, आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे class 10th के Science का सेकंड चैप्टर जो कि है Acids Bases and Salts, उसका Part -2। पिछले क्लासेज में हम लोगों ने एसिड और उसके प्रॉपर्टीज़ के बारे में, इंडिकेटर के बारे में थोड़ा जाना था। आज हम बेस से पढ़ेंगे। तो बेस होता क्या है? तो बेस एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस है जिसका कि बीटर टेस्ट होता है और जब हम उसको टच करते हैं तो स्लिपरी टच या सोपी टच होता है। बेस जो है ऐसा केमिकल है जो कि बिल्कुल अपोजिट है हमारे एसिड से, और ऐसा सब्सटेंस है बेस हमारा जो कि एसिड को न्यूट्रलाइज कर देता है, यानी कि एसिड का जो एसिडिक कैरेक्टर है उसको ख़त्म कर देता है। तो जितने भी मेटल ऑक्साइड हो गए, मेटल हाइड्रोक्साइड हो गए, ये सब के सब हमारे बेसेज हैं। कुछ एग्जाम्पल जैसे कि सोडियम ऑक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये सब बेस के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट जो है वो हमारा है अल्कलीज। तो वैसे बेस जो कि बिना किसी केमिकल रिएक्शन के वाटर में घुल जाएं, यानी वाटर सोल्यूबल हों, उन्हें हम कहते हैं अल्कली। तो इसका एग्जाम्पल हमारा हो गया sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide, ये सब जो हैं वो अल्कली हैं, यानी वाटर सोल्यूबल बेसेज हैं जो वाटर में इजीली डिजॉल्व हो जाते हैं। उसके बाद अब जिस, जिस तरीके से एसिड में हाइड्रोजन आयन कॉमन होता था, यानी H plus aqueous ion common होता था, उसी तरीके से अब क्या जो है सो सारे बेसेज में कॉमन है। तो सभी जो बेसेज हैं उनमें हाइड्रोक्साइड आयन यानी कि ओ एच माइनस आयन जो है वो कॉमन होता है। तो कैसे O H minus ion release होता है? तो जब हम किसी भी बेस को वाटर में डिजॉल्व करेंगे तब हमारा वो ब्रेक हो जाएगा और उसमें से हाइड्रोक्साइड आयन निकल जाएगा। जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड है जो कि एक बेस है वाटर सोल्यूबल, तो इसको हम अल्कली भी कह सकते हैं। तो जब इसको वाटर में हम सोल्यूबल करेंगे तो ये ब्रेक हो जाएगा हमारा सोडियम आयन एक्वस में और हाइड्रोक्साइड आयन एक्वस में। नेक्स्ट जो है वो बेस। तो बेस के टाइप्स कैसे हैं? तो बेस दो तरीके के, स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस। जैसे कि हमारे एसिड होते थे दो तरीके से, उसी तरीके से बेस भी दो तरीके के हो गए। तो वैसा बेस जो कि कम्प्लीटली आयोनाइज हो जाए वाटर में, यानी कि वाटर में जब हम उसको डिजॉल्व करें तो ओ एच माइनस का कंसंट्रेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हो, यानी बहुत ज़्यादा हाइड्रोक्साइड आयन वो प्रोड्यूस करे, तो वैसे बेसेज को हम स्ट्रॉन्ग बेस या फिर स्ट्रॉन्ग एल्कली कहते हैं। उसका जो एग्जाम्पल हो गया वो हमारा हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये सब जो है वो स्ट्रॉन्ग बेस हैं। इसके जस्ट अपोजिट हो जाएगा हमारा वीक बेस। तो वीक बेस वैसा बेस है जिसको कि अगर हम वाटर में डिजॉल्व करते हैं तो पार्शियली आयोनाइज्ड होता है, यानी कि वो small amount of hydroxide ion produce करता है, ओ एच माइनस आयन। तो ऐसे बेसेज को हम लोग वीक बेस या फिर वीक अल्कली कहते हैं। इसका एग्जाम्पल हो गया हमारे पास ammonium hydroxide, N A, N H four O H, calcium hydroxide.
उस, ये सब जो है सो वीक बेस के एग्जाम्पल हैं। अब है कि बेस का क्या प्रॉपर्टीज होता है, कि बेसेज के क्या प्रॉपर्टीज हैं। तो बेस वैसे होते हैं जिनका कि टेस्ट बीटर होता है, जब हम उसको टच करते हैं तो सोपी फील होता है, जैसे कि हम लोगों ने अपने हाथ में साबुन लगा लिया हो। बेस जो है वो रेड लिटमस को ब्लू में टर्न कर देता है, जो कि बिल्कुल अपोजिट है किससे, तो एसिड से। एसिड करता क्या है कि ब्लू लिटमस को रेड में चेंज कर देता है और बेस रेड लिटमस को ब्लू में। बेस जो है वो एसिड की तरह ही इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है, यानी इसका भी यूज हम लोग इलेक्ट्रोलाइट्स की तरह करते हैं, क्योंकि इसमें भी जो हाइड्रोक्साइड आयन है वो करता क्या है कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। उसके बाद जो बेस है वो कुछ मेटल्स के साथ रिएक्ट करके, सभी मेटल्स के साथ रिएक्ट नहीं करता है, कुछ मेटल्स के साथ रिएक्ट करके और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करता है। जैसे कि यहाँ हमारा है सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस, जो कि जिंक मेटल के साथ रिएक्ट करेगा और उसमें जब हम हीट देंगे तो ये zinc sodium zincate salt form करेगा और हाइड्रोजन गैस यहाँ से इवॉल्व होगा, लेकिन सभी मेटल के साथ बेस जो है वो रिएक्ट नहीं करता है। उसके बाद बेस जब रिएक्ट करेगा एसिड के साथ तो सॉल्ट और वाटर प्रोड्यूस करेगा। जैसे कि हमारा हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि बेस है, जब उसको हम रिएक्ट कराएंगे सल्फ्यूरिक एसिड के साथ तो सॉल्ट बनेगा सोडियम सल्फेट और वाटर रिलीज होगा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो हमारा बेस है वो एसिड को पूरी तरीके से न्यूट्रलाइज कर देता है। तो ये जो है वो प्योर या रियल न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हम इसको कह सकते हैं। और इसमें से एसिड का जो हाइड्रोजन आयन है और बेस का जो हाइड्रोक्साइड आयन है वो दोनों मिल करके और वाटर फॉर्म करता है, तो इस कारण से सॉल्ट बनता है और वाटर रिलीज होता है। उसके बाद बेस जो है वो नॉन मेटल के साथ, नॉन मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके भी सॉल्ट और वाटर प्रोड्यूस करता है। जैसे कि यहाँ हमारा एग्जांपल हो गया कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो बेस है वो कार्बन डाइऑक्साइड जो कि नॉन मेटल ऑक्साइड है, गैस है, इसके साथ रिएक्ट करके कैल्शियम कार्बोनेट जो कि सॉल्ट बनाया और वाटर रिलीज किया। अब जो है यूजेज ऑफ बेस, तो बेस का यूज हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं, तो जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, इसका यूज हम लोग सोप बन इंडस्ट्री में, पेपर इंडस्ट्री में। उसके बाद रॉयन एक सिंथेटिक फाइबर है जिसका कि प्रोडक्शन में हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज करते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग स्लैक लैम भी कहते हैं और इसका यूज हम लोग करते हैं ब्लीचिंग पाउडर बनाने में। नेक्स्ट मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इसका यूज हम लोग एंटासिड के तौर पे करते हैं, जैसे कि हमारा एनू वगैरह हो गया, यानी कि जब हम एसिडिटी हो जाता है हमें तब हम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का यूज करते हैं, जो कि हमारे स्टोमच को रिलीफ देता है और हमारा इंडाइजेशन को क्योर करता है। सोडियम कार्बोनेट का यूज हम लोग करते हैं वॉशिंग सोडा बनाने में और वाटर को सॉफ्टनिंग, सॉफ्ट करने में, जो हार्ड वाटर रहता है उसको वो सॉफ्ट कर देता है। उसके बाद सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का हम लोग यूज बेकिंग सोडा बनाने में, जो कि बेकिंग सोडा का यूज हम लोग खाना बनाने में करते हैं। उसके बाद बेकिंग पाउडर बनाने में, एंटीसीड बनाने में, तो एंटीसीड तो जानते ही हैं कि जो कि हमारे इंडाइजेशन को क्योर करता है। और सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर, यानी सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर जो होता है वो आग बुझाने के काम में आता है।
अब कैसे हम पता करेंगे कि जो हमारा एसिड है और बेस है उसका स्ट्रेंथ कितना है, यानी कि कौन वीक है कौन स्ट्रांग है। तो इसके लिए एक स्केल बनाया गया है जिसका नाम है पीएच स्केल। पीएच स्केल जो है वो फंक्शन कैसे करता है, तो किसी भी सॉल्यूशन में कितना हाइड्रोजन आयन प्रेजेंस है, यानी कि H प्लस एक्वस आयन कितना प्रेजेंस है, उसी के हिसाब से ये बताता है उसके स्ट्रेंथ के बारे में। यानी कि जितना ज़्यादा हाइड्रोजन आयन होगा तो ये पीएच स्केल में जो वैल्यू है वो उतना ही कम होगा। तो पीएच स्केल का जो वैल्यू है वो जीरो से लेकर के फोर्टीन के बीच में रहता है। यानी कि किसी भी सॉल्यूशन में अगर हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो उसमें हाइड्रोक्साइड आयन का कंसंट्रेशन कम होगा, और किसी सॉल्यूशन में अगर हाइड्रोक्साइड आयन का कंसंट्रेशन यानी O H ion minus ion का कंसंट्रेशन ज़्यादा रहेगा तो H प्लस आयन का कंसंट्रेशन कम रहेगा। तो इसी के आधार पे पीएच स्केल फंक्शन करता है, जो कि हमें किसी भी सॉल्यूशन का स्ट्रेंथ बताता है कि वो एसिडिक है या फिर बेसिक। तो जो एसिडिक होता है उसका जो वैल्यू होता है वो सेवन से लेस होता है, यानी कि सेवन से जीरो से लेकर के सेवन के बीच में अगर कोई वैल्यू आता है तो वो हमारा सब्सटेंस जो है सो एसिडिक होगा, और सेवन से लेकर के अगर फोर्टीन तक आता है तो वो जो हमारा सब्सटेंस है वो बेसिक होगा। और अगर किसी सब्सटेंस का पीएच वैल्यू सेवन होगा, एग्जैक्टली सेवन, तो वो हमारा न्यूट्रल सब्सटेंस होता है। तो जितना ज़्यादा हम जीरो के क्लोज जाएंगे तो उतना ज़्यादा हमारा सब्सटेंस एसिडिक होगा, और जितना क्लोज हम फोर्टीन के जाएंगे तो उतना हमारा जो सब्सटेंस है, जो सॉल्यूशन है वो हमारा बेसिक होगा। तो जैसे कि यहाँ पे फिगर में आप देख सकते हैं कि बीच में जो सेवन है वहाँ पे न्यूट्रल है, और जीरो की ओर जब हम जाते हैं तो एसिडिक होते जाता है, और थ्री पॉइंट फाइव से लेकर के सेवन के बीच में जो सब्सटेंस है वो हमारा वीक एसिड है, और थ्री जीरो से लेकर के थ्री पॉइंट फाइव तक स्ट्रॉन्ग एसिड। उसी तरीके से इधर सेवन से लेकर के टेन पॉइंट फाइव तक जो है वो वीक बेस या वीक अल्कली, और टेन पॉइंट फाइव से लेकर के फोर्टीन तक जो है सो स्ट्रॉन्ग बेस या फिर स्ट्रॉन्ग अल्कली। उसके बाद यूनिवर्सल इंडिकेटर। तो यूनिवर्सल इंडिकेटर होता क्या है, तो वैसा इंडिकेटर जो हमें किसी भी सब्सटेंस के स्ट्रेंथ बताता है उसके कलर के हिसाब से, यानी कि किस तरीके का कलर वो देता है जब वो रिएक्ट करता है इंडिकेटर से, उसके हिसाब से हम उसका स्ट्रेंथ बताते हैं कि वो वीक है या फिर स्ट्रांग है, चाहे वो एसिड हो या फिर वो बेस हो। तो यूनिवर्सल इंडिकेटर बनता कैसे है, तो यूनिवर्सल इंडिकेटर को बनाने में बहुत सारे इंडिकेटर का यूज करते हैं, यानी बहुत सारा डाइज जो है अलग अलग कलर का, उसका यूज करके हम लोग यूनिवर्सल इंडिकेटर बनाते हैं, और जिसमें कि पीएच स्केल उसमें लिखा हुआ रहता है। जैसे पीएच स्केल जीरो से फोर्टीन तक, तो यूनिवर्सल इंडिकेटर में भी पीएच स्केल लिखा हुआ रहता है, और कलर के हिसाब से हम बताते हैं कि किस तरीके का कलर हुआ तो वो सब्सटेंस कितना एसिडिक है या फिर कितना बेसिक है। तो जैसे कि यहाँ हम फिगर में देख सकते हैं कि यही जो है वो हमारा यूनिवर्सल इंडिकेटर है, जिसमें कि पीएच कलर चार्ट दिया हुआ है। जो सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा उसका डार्क रेड कलर, और जो सबसे ज़्यादा बेसिक होगा वो हमारा पर्पल कलर। और जो वाटर है जो कि न्यूट्रल होता है वो जब हम पीएच यूनिवर्सल इंडिकेटर से रिएक्ट कराते हैं, मतलब टेस्ट जब करते हैं, तो उसका जो है यूनिवर्सल इंडिकेटर का जो कलर है वो ग्रीन हो जाता है, यानी कि वो जो है हमारा न्यूट्रल होता है। तो इस तरीके से हम यूनिवर्सल इंडिकेटर से किसी भी सब्सटेंस के स्ट्रेंथ को, यानी किसी भी सॉल्यूशन के स्ट्रेंथ को हम बता सकते हैं कि वो हमारा एसिडिक है या फिर बेसिक है, या और वो वीक एसिड है या फिर स्ट्रॉन्ग एसिड है, उसका पीएच वैल्यू कितना है, ये सारा हम यूनिवर्सल इंडिकेटर के हेल्प से बता सकते हैं। उसके बाद अब पीएच का जो है हमारे लाइफ में कितना इंपॉर्टेंस है, यानी कि हमारे जीवन में पीएच कितना होना चाहिए। तो हम पीएच जो है वो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, यानी जो हमारा पाचन तंत्र है उसके लिए बहुत ज़रूरी, क्योंकि हमारे पाचन तंत्र में जो हमारा भोजन जो हम लोग करते हैं उसको पचाने के लिए हमारे पेट में डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड रहता है जो कि हमारे फूड को डाइजेस्ट करता है। और कभी-कभी ये जो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वो हमारे पेट में बढ़ जाता है, यानी कि उसका अमाउंट अगर बढ़ गया तो हमें इंडाइजेशन हो जाता है, यानी कि अपच हो जाता है, जिसके कारण हमारे पेट में पेन होने लगता है, दर्द होने लगता है और अंदर से लगता है कि जलन हो रहा है। तो इसको कम करने के लिए हम करते क्या है कि एंटीसिड लेते हैं जो कि बेस होता है एंटीसिड, और बेस जा कर के एसिड से मिल करके उसको न्यूट्रलाइज कर देता है, जिससे कि हमें रिलीफ मिलता है। तो इस, इसमें एंटीसिड में हम यूज किसका करते हैं, तो मैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, जिसको कि हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं, या फिर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जिसको कि हम बेकिंग सोडा भी कहते हैं। उसके बाद टूथ डिके यानी कि दांतों का जो सड़ना है उसमें भी पीएच चेंज के कारण होता है। हमारा दांत जो है वो सड़ता है या फिर ख़राब होता है, या हम लोग कहते हैं कि उसमें कीड़ा लग गया, लेकिन कीड़ा कुछ होता नहीं है। तो ये भी पीएच के कारण ही, यानी कि हमारे माउथ के अंदर अगर पीएच चेंज होता है तो हमारा टूथ डिके होता है। तो होता क्या है कि जब भी हम शुगर कंटेनिंग फूड को खाते हैं तो हमारे माउथ में जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है वो शुगर को ब्रेक करके एसिड बनाता है, और यही एसिड जो है वो हमारे माउथ के अंदर एसिड का कंसंट्रेशन जो है उसको बढ़ा देता है, यानी कि पीएच के वैल्यू को कम कर देता है, जिसके कारण टूथ डिके शुरू हो जाता है। तो इससे बचने के लिए, और ये इतना तक कर देता है यानी कि बिलो 5.5, यानी कि एसिड, वीक एसिड फॉर्म कर देता है हमारे माउथ में। तो इसको प्रिवेंट करने के लिए जब भी हम खाएं तो क्या करें कि अपने मुंह को अच्छे से धोएं, ताकि साफ़ करें, ताकि उसके अंदर कोई भी पार्टिकल्स जो है शुगर का वो बचा ना रहे, जिसके कारण हम टूथ डिके से बच जाएंगे। उसके बाद जो पीएच है, पीएच चेंज जो है वो प्लांट्स और एनिमल पर भी डिपेंड करता है, मतलब प्लांट्स और एनिमल भी इसके प्रति सेंसिटिव होते हैं। और एक चीज़ और कि हम लोग इसलिए टूथपेस्ट का यूज करते हैं, जो हमारा टूथपेस्ट होता है वो स्लाइटली बेसिक होता है, जो कि हमारे माउथ में प्रेजेंट एसिड को कम करता है, उससे उसे न्यूट्रलाइज कर देता है। प्लांट्स और एनिमल जो है वो भी पीएच के सेंसिटिव हैं। तो कैसे जो हमारा सॉइल है अगर उसका पीएच ज़्यादा मतलब कम हो गया सेवन से कम हो गया, यानी कि वो एसिडिक हो गया, तो उसमें हम करते क्या हैं कि कुछ मात्रा क्विक लाइम का यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड का मिला देते हैं या फिर स्लैग लाइम का मिला देते हैं या चौक मिला देते हैं ताकि वो जो है उसके न्यूट्रलाइज कर दे। और अगर हमारा जो सॉइल का पीएच वैल्यू है वो सेवन के क्लोज होगा तो हमारे प्लांट जो हैं वो बहुत अच्छे उसमें ग्रो करते हैं, बहुत अच्छा वो उग पाते हैं। उसके बाद एनिमल्स या फिर हम लोग ह्यूमन हैं उनके सर्वाइवल में भी पीएच चेंज जो है वो बहुत डिपेंड करता है। तो हमारा जो बॉडी है वो एक नैरो पीएच वैल्यू है, यानी सेवन से लेकर के सेवन पॉइंट एट तक उसमें बहुत अच्छा डेवलप करता है। और अगर किसी कारण से ये जो पीएच है वो डिस्टर्ब हो गया तो हमारा जो बॉडी है उसमें बहुत सारे कठिनाइयाँ पैदा होने लगेंगी। और जो वाटर में रहने वाले एक्वाटिक एनिमल्स हैं उनको भी बहुत दिक्कत होगा अगर पीएच जो है वो चेंज हो गया। तो वहाँ भी नैरो पीएच का ही वैल्यू होता है, यानी कि हमारा जो वाटर है एक्वाटिक एनिमल जिसमें रहते हैं उसका भी पीएच सेवन से लेकर के सेवन पॉइंट एट तक अगर रहे तो वो आसानी से रह सकते हैं। अब जो पीएच है रेन वाटर का वो जो है वो लगभग फाइव पॉइंट सिक्स तक अगर पहुँच गया तब हम उसको कहते हैं कि एसिड रेन हो रहा है, जो कि बहुत सारे बिल्डिंग्स हैं जो कि मार्बल वगैरह के बने हुए हैं, जैसे कि हमारा ताजमहल, उसके लिए भी बहुत नुकसानदायक होता है। और अगर पीएच जो है वो फाइव पॉइंट सिक्स तक अगर किसी भी जैसे लेक हो गया या रिवर का अगर हो गया तो उसमें जो भी एनिमल्स रह रहे हैं एक्वेटिक एनिमल्स वो मरने लगेंगे। जैसे कि यहाँ पे फिगर में आप लोग देख सकते हैं कि जो फिश है वो किसी लेक में बहुत ज़्यादा मर गया। तो इसके लिए करते क्या है कि जैसे यहाँ क्या किया जा रहा है कि हेलीकॉप्टर से कैल्शियम कार्बोनेट का छिड़काव किया जा रहा है लेक्स में, ताकि जो पीएच वैल्यू कम हो गया है वो न्यूट्रलाइज होकर के सेवन या उसके करीब हो जाए। उसके बाद बहुत सारे जो एनिमल्स हैं या फिर छोटे-छोटे जो इंसेक्ट्स हैं वो केमिकल वारफेयर करते हैं, यानी कि हमारे ऊपर अपने सेल्फ डिफेंस के लिए केमिकल से अटैक करते हैं। जैसे कि हनी बी, तो हनी बी अगर किसी इंसान को अगर काटता है, स्टिंग करता है, तो वो क्या करता है कि हमारे बॉडी के अंदर यानी हमारे स्किन के अंदर एसिडिक लिक्विड छोड़ता है, तो हमें बहुत ज़्यादा पेन और इरिटेशन होता है। तो इससे बचने के लिए हम करेंगे क्या कि उससे रिलीफ के लिए, बच तो नहीं सकते हैं अगर वो काट लिया तो, तो उससे रिलीफ के लिए हम करेंगे क्या कि बेकिंग सोडा का सॉल्यूशन जिस एरिया पे वो स्टंग किया है वहाँ पे हम लगाते हैं, जिससे कि हमें रिलीफ होता है, क्योंकि बेकिंग सोडा जो है वो बेस है और एसिड को न्यूट्रलाइज कर देता है। उसी तरीके से एक वैस्प स्प्रिंग है पीला कलर का, जिसको कि हम लोग बिरहनी कहते हैं जनरल भाषा में, वो जब हमें काट लेता है तो अल्कलाइन लिक्विड वो हमारे स्किन में डाल देता है। तो ये अल्कलाइन लिक्विड है यानी कि बेसिक है। इसको ठीक करने के लिए हम लोग करते क्या है कि उस एरिया में विनेगर, माइल्ड एसिड जो होता है वो विनेगर लगाते हैं तो हमें आराम मिलता है। उसी तरीके से अगर एंट स्टिंग करता है, चींटी अगर काटता है, तो मिथेनोइक एसिड हमारे स्किन में छोड़ता है, जिसके कारण हमारे स्किन में बहुत ज़्यादा बर्न, बर्निंग होता है यानी जलने लगता है। तो इसको भी सही करने के लिए हम लोग बेकिंग सोडा का यूज करते हैं। कुछ जो प्लांट्स हैं उनमें हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है और अगर हम उनको छूते हैं तो वो भी क्या करते हैं कि एसिड रिलीज करते हैं, जिसके कारण हमें बहुत इरिटेशन होता है। कभी-कभी बोलते हैं कि ईचिंग हो रहा है, किसी प्लांट को हम लोग छू दिए तो ईचिंग हो रहा है, तो उसको भी सही करने के लिए अगर वो एसिड रिलीज किए तो हम बेकिंग सोडा का यूज करते हैं ताकि वो न्यूट्रलाइज हो जाए और वो जो ईचिंग वगैरह है वो हमारा सही हो जाए। तो इस तरीके से प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं वो अपने सेल्फ डिफेंस के लिए एसिड और बेस का यूज करते हैं और अपने आप को सेल्फ डिफेंस करते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा टॉपिक वो है हमारा सॉल्ट। तो सॉल्ट जो है वो कैसे बनता है? तो वो एसिड से बनता है, ऐसा कंपाउंड है जो कि एसिड से बनता है। और कैसे? तो जो मेटल है वो उस एसिड से जब हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देते हैं तब हमारा सॉल्ट बनता है। जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो गया एच सी एल, जब उसमें से हाइड्रोजन रिलीज होगा, रिप्लेस होगा, तो किसके कारण? किसी मेटल के कारण, तब वो हमारा बन के तैयार होगा, वो हो जाएगा हमारा सॉल्ट। जैसे कि हम देख सकते हैं कि सोडियम एटम जो है वो हमारा मेटल है और अगर वो रिएक्ट किया एच सी एल से तो वो किया क्या कि वहाँ से हाइड्रोजन को हटा दिया और क्लोरीन के साथ रिएक्ट करके एन ए सी एल बनाया, जो कि हमारा कॉमन सॉल्ट है। तो सॉल्ट जो है वो एक साधारण नेम है, जनरल नेम है, इसका मतलब नहीं कि केवल सोडियम क्लोराइड ही है वही एक सॉल्ट है। तो बहुत सारे सॉल्ट हैं, जैसे कि सोडियम क्लोराइड हो गया, sodium nitrate, copper sulphate, magnesium sulphate, sodium sulphate, iron sulphate, ये सब के सब सॉल्ट ही हैं, केवल सोडियम क्लोराइड ही सॉल्ट नहीं होता है। अब सॉल्ट जो है वो एसिड और बेस के रिएक्शन से बनते हैं। तो हम कह सकते हैं कि सॉल्ट के बनाने में दो पेरेंट्स यूज होते हैं, यानी कि एसिड और बेस जो हैं वो इसके दो पेरेंट्स हो गए। अब करते क्या है कि जो भी हमारा सॉल्ट होता है उसके नेमिंग में तो जो हमारा बेस हुआ उसमें, यानी कि जो मेटल हुआ, मेटल से जो ऑक्साइड बना या मेटल हाइड्रोक्साइड बना, तो सबसे पहले हम मेटल का नाम लिखते हैं कि किस मेटल से बना हुआ है, और लास्ट में जो हमारा एसिड है उसका, यानी कि एसिड में कौन सा आयन है उससे। तो अगर हाइड्रोक्लोरिक एसिड अगर रिएक्ट करे तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड से बनने वाले जो सॉल्ट हैं उन्हें हम क्लोराइड्स कहेंगे, यानी उनके बाद में क्लोराइड लगा हुआ रहेगा। अगर सल्फ्यूरिक एसिड से बना हुआ सॉल्ट है तो उसके बाद में सल्फेट लगा हुआ रहेगा। अगर नाइट्रिक एसिड से बना सॉल्ट है तो लास्ट में नाइट्रेट रहेगा। कार्बोनिक एसिड से बना सॉल्ट तो कार्बोनेट्स, एसिटिक एसिड से बना सॉल्ट तो एसिटेट्स। तो इस तरीके से सॉल्ट का नाम हम दे सकते हैं। उसके बाद फैमिली ऑफ सॉल्ट्स, तो क्या होता है फैमिली ऑफ सॉल्ट्स? तो वैसे सॉल्ट्स जिनमें या तो सेम पॉजिटिव आयन हो, यानी कि जो मेटल वाला पार्ट है वो या तो सेम हो या फिर निगेटिव आयन हो, या तो सेम पॉजिटिव आयन हो या फिर सेम निगेटिव आयन हो, उसे हम कहेंगे कि वो एक ही फैमिली का यानी एक ही परिवार का सॉल्ट है। तो एग्जाम्पल से हम समझेंगे, जैसे कि सोडियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट हो गया, इन दोनों में सोडियम जो है वो कॉमन है, तो इन दोनों को हम कह सकते हैं कि ये दोनों क्या है हमारे सोडियम Salts. उसी तरीके से नेक्स्ट एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं तो सोडियम क्लोराइड और पोटेशियम क्लोराइड, इसमें जो है निगेटिव आयन कॉमन है यानी कि क्लोराइड क्लोराइड, तो हम इसको कह सकते हैं कि ये दोनों जो है सो क्लोराइड सॉल्ट के फैमिली से हैं। तो इस तरीके से फैमिली ऑफ Salts हम लोग समझ गए कि किस तरीके से फैमिली ऑफ Salts होते हैं। अब सॉल्ट सॉल्यूशन का पीएच, तो बहुत सारे जो सॉल्ट हैं वो उनका जो एक्वस सॉल्यूशन है यानी कि जब हम वाटर में उसको डिजॉल्व करते हैं तो वो न्यूट्रल होते हैं, यानी कि उनका वैल्यू जो है वो सेवन होता है। लेकिन कुछ ऐसे सॉल्ट जो हैं वो एसिडिक या बेसिक सॉल्यूशन प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि बेसिक सॉल्यूशन एल्कलाइन सॉल्यूशन जब हम उन्हें वाटर में डिजॉल्व करते हैं। जैसे कि हमारा सोडियम क्लोराइड जो साधारण नमक हम लोग यूज करते हैं घर में, उसका तो पीएच वैल्यू सेवन होता है यानी वो न्यूट्रल है। लेकिन अमोनियम क्लोराइड सॉल्यूशन हो गया, ये जो है इसका पीएच वैल्यू सिक्स यानी कि ये हो गया हमारा एसिडिक सेवन से कम तो एसिडिक। और सोडियम कार्बोनेट सॉल्यूशन इसका पीएच वैल्यू जो है वो नाइन है यानी कि ये बेसिक या फिर एल्कलाइन हो गया। तो इस तरीके से जो Salts हैं वो कभी-कभी एसिडिक या बेसिक प्रॉपर्टी भी शो करते हैं। उसके बाद अगर जो सॉल्ट है वो हमारा बने स्ट्रॉन्ग एसिड से और स्ट्रॉन्ग Bases से तो वो हमारा न्यूट्रल सॉल्यूशन होता है, यानी कि उसका पीएच वैल्यू जो है वो सेवन होगा। अगर जो सॉल्ट है उसमें स्ट्रॉन्ग एसिड है और वीक बेस है तो एसिड स्ट्रॉन्ग यानी कि एसिडिक सॉल्यूशन यानी पीएच वैल्यू जो है वो सेवन से कम। अगर वैसा सॉल्ट बनेगा जिसमें कि हमारा जो एसिड है वो वीक है और बेस जो है वो स्ट्रॉन्ग है तो जो हमारा सॉल्यूशन होगा वो बेसिक सॉल्यूशन होगा, यानी कि पीएच वैल्यू जो है वो सेवन से ज़्यादा होगा। तो इस तरीके से हम लोग सॉल्ट का समझ गए कि वो सॉल्ट कैसा होगा, एसिडिक होगा, बेसिक होगा। उसके बाद है कॉमन सॉल्ट यानी सोडियम क्लोराइड के बारे में हम लोग बात करेंगे, जिसको कि हम लोग पर खाते हैं, हम, हम अपने घर में यूज करते हैं और बहुत सारे जगहों पे यूज होता है। तो ये जो कॉमन सॉल्ट है जिसका कि सिंपली नाम हम लोग जानते हैं sodium chloride, chemical formula N A C L होता है, और ये जो है सो न्यूट्रल सॉल्ट है यानी कि इसका पीएच वैल्यू सेवन होता है। तो ये बनता कैसे है, तो जब एन ए ओ एच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है वो एच सी एल एसिड के साथ यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो सोडियम क्लोराइड सॉल्ट बनता है, कॉमन सॉल्ट एक्वस यानी कि इसमें थोड़ा पानी मिला हुआ रहता है और वाटर रिलीज करता है। तो किस तरीके से कॉमन सॉल्ट ऑब्टेन होता है, तो कॉमन सॉल्ट जो ऑब्टेन होता है वो या तो हमारे सी वाटर से ऑब्टेन होता है। तो सी वाटर से कैसे, तो कॉमन सॉल्ट हम सी वाटर को लिए और पैचेज बना देते हैं, मतलब, अ, सी के किनारे, और उसमें हम वाटर को छोड़ देते हैं इवोपरेट होने के लिए। तो वो इवोपरेट होता कैसे है, तो सन रे के कारण वो इवोपरेट होता है और इवोपरेट होने के, अ, बाद जो रेसिड्यू बच जाता है वही हमारा कॉमन साल्ट होता है। बाद में उसको प्यूरिफाई करते हैं, आयोडीन ऐड करना है तो आयोडीन ऐड किए तो वो हमारा आयोडाइज साल्ट हो गया। उसके बाद सेकंड जो प्रोसेस है कॉमन साल्ट ऑब्टेन करने का वो है हमारा अंडरग्राउंड डिपॉजिट। तो हुआ क्या कि बहुत साल पहले बहुत सारे जो सी थे वो सूख गए। तो सी सूखने के कारण ज़मीन के अंदर बहुत सारे जो Salts हैं वो सूखे हुए यानी कि रॉक के रूप में अंडरग्राउंड डिपॉजिट हो गए। जैसे कि कोयला हम ज़मीन के अंदर से निकालते हैं, उसी तरीके से सॉल्ट भी ज़मीन के अंदर से निकलता है, क्योंकि इवोपरेशन होते होते थाउजेंड्स ईयर्स एगो वो हमारे शरीर, हमारे अर्थ के अंदर डिपॉजिट हो गए हैं रॉक सॉल्ट के फॉर्म में। तो इस तरीके से जैसे यहाँ पे फिगर में देख सकते हैं, फर्स्ट जो प्रोसेस है इस तरीके से बना करके, और जो सेकंड ये 42 फिगर है यहाँ पे ऐसे सी जो वाटर है उससे सॉल्ट बनाया जाता है। और ये जो हम हमारा है रॉक सॉल्ट, जिसको कि हम लोग सेंधा नमक भी कहते हैं, जो ज़मीन के अंदर बैठा हुआ रहता है। अब जो कॉमन सॉल्ट सोडियम क्लोराइड है, इसका यूज हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं, तो बहुत सारे केमिकल्स इंडस्ट्री में इसका यूज होता है। सोडियम क्लोराइड का कॉस्टिक सोडा बनाने में, सोडियम कार्बोनेट बनाने में, मतलब वॉशिंग सोडा बनाने में, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी बेकिंग सोडा बनाने में, हाइड्रोजन बनाने में, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनाने में, क्लोरीन और सोडियम मेटल वगैरह बनाने में हम लोग सोडियम क्लोराइड का यूज करते हैं। इसका यूज हम लोग कुकिंग फूड में भी करते हैं, यानी भोजन पकाने में, क्योंकि यह करता क्या है कि भोजन के फ्लेवर को बढ़ा देता है। उसके बाद जो कॉमन सॉल्ट है इसका यूज हम लोग प्रिजर्वेटिव की तरह भी करते हैं, यानी कि किसी चीज़ को बचा करके अगर ज़्यादा दिन तक रखना है तो जैसे कि पिकल्स अचार में हम लोग नमक डालते हैं ताकि वो प्रिजर्व रह सके बहुत सारे दिन तक। उसके बाद अगर मीट को भी हमें प्रिजर्व करना है, फिश को प्रिजर्व करके कुछ दिनों तक रखना है, तब भी हम उसमें सॉल्ट डाल देते हैं। उसके बाद सोडियम क्लोराइड का यूज हम लोग सोप इंडस्ट्री में करते हैं। और सोडियम क्लोराइड का यूज हम लोग बहुत सारे जो ठंडे प्रदेश हैं, मतलब ऐसे देश जहाँ पे बर्फ़ जम जाता है रोड पे सर्दी के दिनों में, तो बर्फ़ को पिघलाने के लिए यानी मेल्ट करने के लिए हम लोग कॉमन सॉल्ट का यानी सोडियम क्लोराइड का यूज करते हैं। अब केमिकल्स जो कॉमन Salts हैं उनसे बनने वाले कौन-कौन से केमिकल्स हैं, तो सबसे पहला जो है वो हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि कॉस्टिक सोडा है। कॉस्टिक सोडा जो है वो बनता कैसे है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है वो बनता है इलेक्ट्रोलाइसिस जब हम करते हैं concentrated aqueous solution of sodium chloride का, तो ये जो सोडियम क्लोराइड का जो एक्वस सॉल्यूशन है उसको हम कहते हैं क्या, ब्राइन। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं रिएक्शन को, जब सोडियम क्लोराइड यानी NaCl water से रिएक्ट किया और इलेक्ट्रोलाइसिस यानी इलेक्ट्रिसिटी के प्रेजेंस में, तो हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड बना यानी caustic soda, chlorine gas evolve हुआ और हाइड्रोजन गैस यहाँ से इवॉल्व होगा। तो क्लोरीन गैस जो है वो एनोड पे प्रोड्यूस होगा और हाइड्रोजन गैस जो है वो कैथोड पे यानी कि निगेटिव इलेक्ट्रोड पे हमारा हाइड्रोजन गैस और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पे हमारा क्लोरीन गैस, क्योंकि क्लोरीन जो है वो निगेटिव चार्ज होता है तो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट करेगा और हाइड्रोजन जो है वो पॉजिटिव चार्ज होता है तो निगेटिव की तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो इस तरीके से हमारा बन गया। अब सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज हम लोग करते हैं सोप, सोप इंडस्ट्री में, डिटर्जेंट इंडस्ट्री में, आर्टिफिशियल टेक्सटाइल जैसे कि रॉयन बनाने में, पेपर इंडस्ट्री में। उसके बाद बॉक्साइट ओर, जहाँ से हम लोग एल्युमिनियम मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं उसको प्यूरिफाई करने में। उसके बाद किसी भी मेटल को डिग्रीज करने के लिए, यानी कि उसके ऊपर जो ग्रीस वगैरह कुछ गंदगी जम जाता है उसको हटाने के लिए हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज करते हैं। ऑयल रिफाइनिंग में करते हैं, डाई बनाने में, ब्लीचेज बनाने में। उसके बाद जो है हमारा क्लोरीन, तो क्लोरीन का यूज हम लोग करते हैं वाटर को डिसइनफेक्टेड करने में, क्योंकि ये जो है वो जर्म्स को मार देता है। उसके बाद ब्लीचिंग पाउडर बनाने में, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनाने में क्लोरीन का यूज करते हैं, पीवीसी पाइप बनाने में, पेस्टिसाइड्स, उसके बाद सीएफसी जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, क्लोरोफॉर्म, इन सब में हम लोग क्लोरीन का यूज करते हैं। उसके बाद क्लोरीन का यूज हम लोग ड्राई क्लीनिंग में भी करते हैं, क्योंकि बहुत सारे जो कपड़े होते हैं उनको ड्राई क्लीनिंग का ज़रूरत पड़ता है, तो उसमें हम क्लोरीन का यूज करते हैं। उसके बाद है हाइड्रोजन का यूज। तो हाइड्रोजन का यूज हम लोग करते हैं सॉलिड फैट्स, यानी कि जो हमारा डालडा है, डालडा बनाने में। उसके बाद हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनाने में, अमोनिया जो कि फर्टिलाइज़र में रहता है उसको बनाने में, मेथनॉल बनाने में, और लिक्विड जो हाइड्रोजन है उसका हम लोग रॉकेट के फ्यूल की तरह भी यूज करते हैं, यानी रॉकेट में जो फ्यूल होता है वो हमारा लिक्विड हाइड्रोजन होता है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो हमारा है यूजेज ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का यूज हम लोग करते हैं आयरन सीट को क्लीन करने में, क्योंकि आयरन सीट जो है उसमें टीन प्लेटिंग या फिर गैल्वनाइजेशन करते हैं, जिसके कारण उसमें जंग ना लगे, तो उससे पहले साफ़ करने के लिए आयरन सीट को हम लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड से ट्रीट करते हैं। उसके बाद हाइड्रोक्लोरिक एसिड का यूज हम लोग क्लोराइड्स बनाने में, जैसे कि अमोनियम क्लोराइड हो गया, जिसका कि हम लोग यूज करते हैं ड्राई सेल्स में, इसके लिए करते हैं, मेडिसिन इंडस्ट्री में और कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में भी करते हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो गया, डाइंग इंडस्ट्री हो गया, इन सब में हम लोग यूज करते हैं। उसके बाद पॉलीविनाइल क्लोराइड यानी पीवीसी बनाने में भी हम लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड का यूज करते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा वो है वॉशिंग सोडा। तो वॉशिंग सोडा जो है वो है सोडियम कार्बोनेट में जब हम 10 मॉलिक्यूल्स वाटर का ऑफ क्रिस्टलाइन ऐड कर देते हैं तब हमारा वो वॉशिंग सोडा बनकर तैयार हो जाता है। तो इसका प्रोडक्शन कैसे है, तो किस तरीके से, तो ये थ्री प्रोसेस है, तीन प्रोसेस से हमारा वॉशिंग सोडा बनकर तैयार होता है। तो सबसे पहले हम सोडियम क्लोराइड का यूज, सोडियम क्लोराइड को ट्रीट करते हैं अमोनिया से, यानी एन एच थ्री वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेजेंस में, तब हमारा बनता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और अमोनियम क्लोराइड। तो ये जो हमारा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बन गया वो पानी में पूरी तरीके से घुलता नहीं है, यानी कि अगर हम पानी में इसको घोलेंगे तो कुछ सॉलिड पार्टिसिपेट प्रिसिपिटेट जो है वो बच जाएगा, यानी जम जाएगा। तो इस कारण से फिर से हम इसको हीट करते हैं और हीट करने के कारण इसमें से वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो निकल जाता है। तो हमारा बचता क्या है, सोडियम कार्बोनेट, जो कि सोडा ऐश है। ये एनहाइड्रस होता है, यानी कि इसमें वाटर का जो पार्टिकल्स है वो नहीं होता है। तो हमें तो चाहिए वाटर का पार्टिकल्स, तो इस कारण से फिर से हम उसमें क्या करेंगे क्या कि सोडियम कार्बोनेट जो है, जो एनहाइड्रस है, उसमें 10 मॉलिक्यूल्स हम वाटर का ऐड करेंगे, तब हमारा बनकर तैयार हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेटेड, जो कि वॉशिंग सोडा हमारा होता है। अब वॉशिंग सोडा जो है इसका प्रॉपर्टी क्या है, तो ये ट्रांसपेरेंट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। अगर अच्छा वॉशिंग सोडा जो हमारा है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है और पानी में पूरी तरीके से घुल जाएगा, कोई भी रेसिड्यू नहीं बचेगा। उसके बाद कुछ इसमें मेटल कार्बोनेट जो है वो सोल्यूबल होते हैं, वॉशिंग सोडा जो है ये सोल्यूबल होता है वाटर में। उसके बाद जो, जो सोल्यूशन ऑफ वॉशिंग सोडा है वो अल्कलाइन होता है और रेड लिटमस को ब्लू में चेंज कर देता है। और इसका जो है वो डिटर्जेंट प्रॉपर्टी होता है, यानी क्लींसिंग प्रॉपर्टी, किसी चीज़ को साफ़ करने का, यानी कि जो गंदगी है, डर्ट है, ग्रीज है, अगर हमारे कपड़े में लगा हुआ उसको वो साफ़ कर देता है। तो ये सब जो हो गया वो वॉशिंग सोडा का प्रॉपर्टी हो गया। अब उसके बाद जो है वो सोडियम कार्बोनेट या वॉशिंग सोडा का यूज हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं, तो इसका यूज हम लोग करते हैं क्लींसिंग एजेंट, यानी कि घरेलू कपड़े धोने में, बहुत सारे ड्राई सोप पाउडर्स बनाने में, इसका परमानेंट हार्डनेस पानी का अगर हमें ख़त्म करना है उसमें, सोप और पेपर इंडस्ट्री में, और सोडियम कंपाउंड जैसे कि एक बोरेक्स जो है सोडियम कार्बोनेट का एक कंपाउंड है, उसको बनाने में हम लोग यूज करते हैं वॉशिंग सोडा का। नेक्स्ट जो है वो हमारा बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा जैसे वॉशिंग सोडा बनाने में हम लोग यूज किए थे, सेम फर्स्ट वाला प्रोसेस है और वहीं से हमारा बन जाएगा बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा बनाने के लिए हम लोग करते क्या है कि N A C L, baking soda का सबसे पहले जो फार्मूला होता है वो N A H C O three होता है, यानी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। तो ये इसमें हम सोडियम क्लोराइड को अमोनिया के साथ रिएक्ट करेंगे और वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेजेंस में, तो हमारा बन के तैयार हो जाएगा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, यानी बेकिंग सोडा और अमोनियम क्लोराइड N H four C L. अब इसका प्रॉपर्टी क्या होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का या बेकिंग सोडा का, तो ये जो है इसमें वाइट क्रिस्टल होता है जो कि पानी में अच्छे से घुलता नहीं है। ये नॉन कोरोसिव बेस है, यानी कि अगर किसी चीज़ से रिएक्ट करता है तो वहाँ पे कोरोजन नहीं होता है। उसके बाद इसका जो हीट के साथ एक्शन है, अगर हम हीट के साथ इसको ट्रीट करेंगे तो इसमें से जो वाटर का जो मॉलिक्यूल्स है वो उड़ जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगा, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व होगा। अब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जिसको कि हम बेकिंग सोडा कहते हैं, इसका यूज हम लोग, तो इसका यूज हम लोग एंट एसिड के तरह करते हैं, यानी कि मेडिसिन में एसिडिटी को हटाने में, अगर हमारे पेट में एसिडिटी बढ़ गया तो उसको हटाने में हम लोग सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर जिसका नाम बेकिंग सोडा है उसका यूज करते हैं। और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का हम लोग यूज करते हैं बेकिंग पाउडर बनाने में। बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर जो है वो दोनों अलग-अलग चीज़ है और बेकिंग पाउडर का यूज हम लोग करते हैं केक्स बनाने में, ब्रेड, ब्रेड बनाने में। तो अब आगे हम देखेंगे कि बेकिंग जो हमारा पाउडर है वो बनता कैसे है। तो बेकिंग पाउडर बनाने के लिए हम लोग करेंगे क्या कि यहाँ सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो बेकिंग सोडा है इसमें H प्लस आयन, हम H प्लस एक्वस आयन जो है वो इसके साथ रिएक्ट कराएंगे तो हमारा बनेगा Na plus aqueous ion, जो कि सोडियम आयन टार्टरेट साल्ट बनेगा, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर रिलीज होगा। तो बेकिंग पाउडर जो है वो मिक्सचर है बेकिंग सोडा का और कुछ एडिबल एसिड का, जैसे कि टार्टरिक एसिड। तो टार्टरिक एसिड्स के कारण होता क्या है कि उसका टेस्ट जो है वो थोड़ा अच्छा हो जाता है। तो जब हम बेकिंग सोडा में टार्टरिक एसिड मिलाते हैं तब हमारा बेकिंग पाउडर बन कर के तैयार होता है। और जब इसमें वाटर मॉलिक्यूल्स थोड़ा मिल जाता है तो ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व करता है, जिसके कारण हमारा जो प्रोडक्ट होता है यानी कि केक वगैरह बनता है या ब्रेड वगैरह बनता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस उसमें होने के कारण वो फ्लफ़ी और स्पंजी हो जाता है। अब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी बेकिंग सोडा का यूज हम लोग फायर एक्सटिंग्विशर में भी करते हैं, यानी कि आग बुझाने के लिए, क्योंकि इसमें होता क्या है कि जब ये रिएक्ट करता है हमारा डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड से तो ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व करता है और कार्बन डाइऑक्साइड हम जानते हैं कि ये एक अच्छा फायर एक्सटिंग्विशर होता है। उसके बाद जो है हमारा ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर जो है उसका फार्मूला है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड को बनाने के लिए हमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि स्लैक्ड लाइम को क्लोरीन गैस के साथ ट्रीट करते हैं तो हमारा कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनता है और water gas, water sorry water liquid release होता है, यानी कि वाटर तो लिक्विड होता ही है। उसके बाद प्रॉपर्टीज ऑफ ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर का प्रॉपर्टी क्या होता है, तो ये एक वाइट पाउडर होता है जिसका कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्मेल होता है और वो स्मेल किसके कारण होता है, तो इसमें जो प्रेजेंट रहता है क्लोरीन गैस उसके कारण। ये जो है वो कोल्ड वाटर में सॉल्यूबल होता है, लेकिन कुछ जो इनसॉल्यूबल पोर्शन है वो बच जाता है पीछे में, जो प्रिसिपिटेट के रूप में बच जाता है। ब्लीचिंग पाउडर जो है वो डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करके और क्लोरीन गैस प्रोड्यूस करता है। उस, उसके बाद अब usage of bleaching powder. Bleaching powder का हम लोग यूज कहाँ कहाँ करते हैं, तो ब्लीचिंग पाउडर का यूज हम लोग करते हैं कॉटन या फिर लिनन इंडस्ट्री, टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है उसमें यूज करते हैं। उसके बाद वुड पल्प जो आता है पेपर इंडस्ट्री में, जो लकड़ी का पल्प जिससे कि पेपर बनाया जाता है लकड़ी से, तो उसको ब्लीच करने में हम लोग, क्योंकि वो तो रहता है बहुत अलग अलग कलर का, लेकिन हमारा जो पेपर होता है वो वाइट कलर का, तो उसको ब्लीच करने के लिए हम लोग ब्लीचिंग पाउडर का यूज करते हैं। लॉन्ड्री में भी यूज करते हैं कपड़े धोने के लिए। उसके बाद वाटर को डिस डिसइनफेक्टेंट करने के लिए, उसमें जो जर्म्स प्रेजेंट है उसको हटाने के लिए, क्लोरोफॉर्म बनाने के लिए। उसके बाद जो ऊल है वो सिकुड़े नहीं, श्रिंक ना हो, तो अनश्रिंकेबल बनाने के लिए भी हम लोग ब्लीचिंग पाउडर का यूज करते हैं। और इसका यूज हम लोग बहुत सारे इंडस्ट्री में, केमिकल इंडस्ट्री में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे भी करते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा वो है प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेटेड, यानी कि कैल्शियम सल्फेट में हाफ मॉलिक्यूल्स जब वाटर का प्रेजेंट रहेगा तब हम उसको कहेंगे प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो ये बनता कैसे है, तो ये जो है वो हमारा जिप्सम सॉल्ट से बनता है, यानी कि जिप्सम कैल्शियम सल्फेट इसमें टू मॉलिक्यूल्स वाटर का रहेगा जिप्सम में। जब हम इसको 100 डिग्री सेल्सियस पे हीट करेंगे या फिर 373 केल्विन उसी को हम कह सकते हैं, तो हमारा क्या होता है कि डेढ़ जो मॉलिक्यूल है यानी one whole one by half molecule जो वाटर का है वो वहाँ से रिलीज हो जाता है और केवल हाफ मॉलिक्यूल जो है वो बचता है कैल्शियम सल्फेट के कारण साथ। तो यही हो जाता है हमारा प्लास्टर ऑफ पेरिस। और जब इसको ये सूख जाता है तो ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाता है। अब इसका यूज हम लोग प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज कहाँ कहाँ करते हैं, तो प्लास्टर ऑफ सबसे पहले इसका प्रॉपर्टी जान लेते हैं। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो प्रॉपर्टी है तो ये एक वाइट पाउडर होता है और प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो सूखने के बाद यानी कि जब उसमें से वाटर जो है वो सूख जाता है तब ये बिल्कुल हार्ड हो जाता है। उसके बाद प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है इसका हम लोग यूज करते हैं मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर बनाने में। अब हॉस्पिटल में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज किया जाता है। अगर किसी पर्सन का जो फ्रैक्चर हो जाता है बोन तो उसको सही पोजीशन में यानी स्ट्रेट पोजीशन में रखने के लिए हम लोग प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज करते हैं। बहुत सारे टॉयज बनाने में, फायर प्रूफिंग मटेरियल बनाने में, बहुत सारे केमिकल इंडस्ट्री में क्या होता है कि एयर गैप जो है कहीं पे आ गया या फिर एयर किसी भी कंटेनर को एयर टाइट करना है या फिर किसी भी जो हमारे घर में वॉल है अगर उसको स्मूथ करना है तो उस पर भी हम प्लास्टर ऑफ पेरिस लगाते हैं ताकि वो स्मूथ हो जाता है, चिकना। अब वाटर ऑफ क्रिस्टलाइन क्या है या फिर जिसको कि हम कहते हैं हाइड्रेटेड साल्ट, तो जो वाटर प्रेजेंट होता है किसी भी स्ट्रक्चर में एज अ क्रिस्टल, क्रिस्टल के फॉर्म में, तो उसी को हम कहते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइन। और वैसे Salts को हम कहते हैं हाइड्रेटेड साल्ट जिसमें कि वाटर प्रेजेंट हो। तो ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो उसका पार्ट होता है, ना कि जिस उसके कारण वो जो हमारा सॉल्ट है वो गीला होता है, क्योंकि कहीं भी पानी रहेगा तो वो गीला रहेगा, तो वो उसके क्रिस्टल का पार्ट होता है जिस कारण वो गीला नहीं होता है। तो ये हो गया हमारा क्रिस्टलाइन ऑफ वाटर। उसके बाद उसकी क्रिस्टलाइन ऑफ वाटर के कारण ही बहुत सारे जो सॉल्ट हैं उनका शेप भी डिसाइड होता है कि वो जो शेप है किस किस तरीके का होगा, या फिर उसमें कलर भी आता है। जैसे कि यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि कोबाल्ट नाइट्रेट है रेड कलर का, सोडियम कार्बोनेट वाइट कलर का, निकल सल्फेट जो है इसका सबका अलग अलग कलर है, कॉपर सल्फेट है ब्लू कलर का। उसके बाद जो है कि अगर हम हाइड्रेटेड Salts यानी कि वैसे साल्ट जिसमें कि क्रिस्टलाइन ऑफ वाटर प्रेजेंट है, अगर उसमें हम हीट के साथ एक्शन करें यानी कि हम उसको अगर हम हीट देते हैं तो वो होता क्या है कि उसके अंदर जो प्रेजेंट रहता है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइन वो वहाँ से उड़ जाता है, मतलब ख़त्म हो जाता है, और जो नया सॉल्ट बन के तैयार होता है उसको हम कहते हैं एनहाइड्रस साल्ट, यानी कि वैसे साल्ट जिसमें कि वाटर ऑफ क्रिस्टलाइन ना हो उन्हें हम कहेंगे एनहाइड्रस साल्ट। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल से हम लोग देख सकते हैं कि सी यू एस ओ फोर जिसमें कि फाइव मॉलिक्यूल्स था वाटर का एच टू ओ का, जब हम उसको हीट किए तो कॉपर सल्फेट बचा, यानी कि एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट जो कि वाइट कलर का होता है, और इससे पहले जब वाटर के साथ वो मिला हुआ था तो उसका कलर ब्लू था और वाटर जो है वो वहाँ से बाहर निकल गया। तो इस तरीके से हमारा जो ये चैप्टर है एसिड बेसेज एंड Salts ये यहाँ ख़त्म हुआ। तो आपको कैसा लगा लाइक कर दें। धन्यवाद।